Hello friends friends welcome to my YouTube channel progress study point. Friends, इस video में हम बात करेंगे टॉप ट्वेंटी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, और जो कि ये पिछले कई स्टेट के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो ये वीडियो होने वाला है आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट। और U P N H M A N M staff nurse exam दो हज़ार बीस के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज़ में ये है आपका part number thirty one. Part number thirty thirty तक मैं वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, और अगर ये वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पे एक लिंक है U P N H M A N M staff nurse exam दो हज़ार बीस, उसको क्लिक करके आप सारे वीडियोज एक से लेकर थर्टी तक का सारे वीडियोज आप देख सकते हो। और अगर आप दूसरे तरीके से जाना चाहते हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे एक फोल्डर बना हुआ है U P N H M A N M staff nurse exam दो हज़ार बीस, उसमें जाके आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी इसे और इस फ्रेंड के साथ शेयर। तो देखते हैं सबसे पहले आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या है। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, कौन सा अंग यानी कि ऑर्गन माता एवं गर्भस्थ शिशु को जोड़ने का काम करता है? ठीक है, तो इसमें ऑप्शंस है एमनियोटिक फ्लूइड और B placenta, C umbilical cord जिसको कि हिंदी में नाभिरज्जु कहते हैं, और डी आपका डेसिडुआ। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा? इसमें आपका आंसर होगा प्लेसेंटा। ओके, प्लेसेंटा क्या करता है? माता एवं गर्भस्थ शिशु को जोड़ने का काम करता है। और इसका आ, ये पूरी तरीके से बनकर तैयार कब होता है, कब निर्माण इसका पूर्ण होता है? ये बारहवें सप्ताह में, यानी कि गर्भावस्था के बारहवें सप्ताह में इसका निर्माण पूर्ण होता है। प्लेसेंटा जिसको हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में आपको अपरा भी कहते हैं इसको, ठीक है। और इसके माध्यम से बच्चे को ऑक्सीजन और खाद्य पदार्थ का जो एक ट्रांसपोर्टेशन होता है वो इसके माध्यम से जो उसको पोषक तत्व मिलते हैं इसके माध्यम से ही शिशु को, गर्भस्थ शिशु को मिलते हैं। ठीक है, तो ये आपका हो गया आंसर बी, जिसमें कि placenta is the right answer. And next question हम देखेंगे, कॉलरा का क्या कारण है? तो कॉलरा का क्या कारण है, इसमें आपके चार ऑप, चार ऑप्शंस हैं और ये पहला है साल्मोनेला टाइफी और Vibrio cholerae and Clostridium tetani and D Bordetella pertussis. तो इसमें आंसर सही होगा आपका बी विब्रियो कॉलेरी। ठीक है, और ये बैक्टीरिया की वजह से, विब्रियो कॉलरी की वजह से कॉलरा होता है। और इसमें क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा दस्त और आ, आपके वोमिटिंग होती है और ये दूषित जल और दूषित खाने की वजह से ऐसा होता है। और अगर हम बात करें दूसरे ऑप्शंस की, साल्मोनेला टाइफी, तो ये टाइफाइड, इसकी वजह से टाइफाइड होता है। एंड सी है क्लोस्ट्रीडियम टेटानी, इसकी वजह से आ, क्या होता है, टेटनस होता है। और बॉर्डेटेला पर्टुसिस, इसकी वजह से क्या होता है, वूपिंग कफ, जिसे काली खांसी कहते हैं। और कॉलरा का कारण क्या है, इसका राइट आंसर क्या है, तो आप आपका बी ऑप्शन सही है और ये है विब्रियो कॉलेरी। ओके, नेक्स्ट देखेंगे, P P I U C D लगाने का सही समय क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम P P I U C D का फुल फॉर्म देख लेते हैं। P P I U C D का फुल फॉर्म है postpartum intra intrauterine contraceptive device. Okay, postpartum intra uterine contraceptive device इसका फुल फॉर्म है। और इसके ऑप्शंस हैं, ये कब लगाई जाती है, कब सही से समय इसका लगाने का। ऑप्शंस हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के एक सप्ताह के बाद, और बी डिलीवरी होने के चौबीस घंटे के अंदर, और सी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के एक महीने के बाद, और डी इनमें से और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका होगा बी ऑप्शन, डिलीवरी होने के चौबीस घंटे के अंदर। ओके, डिलीवरी होने के चौबीस घंटे के अंदर P P P P I U C D लगाई जा सकती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कॉलरा क्या क्या कारण है। सॉरी फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है और इसमें ऑप्शन बी में पहले बता चुका हूँ, विब्रियो कॉलरी। ठीक है, इसको नेक्स्ट बढ़ते हैं। यूनिवर्सल डोनर रक्त समूह कौन सा होता है, तो ऑप्शन है ब्लड ग्रुप ओ और बी ब्लड ग्रुप ए और सी ब्लड ग्रुप बी और ब्लड ग्रुप ए बी। तो इसमें यूनिवर्सल डोनर क्या होता है, रक्त समूह, ऐसा रक्त समूह जो सभी ग्रुप्स को ब्लड अपना दे सकता है, तो वो आपका है blood group O. Blood group O आपका, जिसका भी ब्लड ग्रुप ओ है वो सभी को ब्लड दे सकता है। ठीक है, यूनिवर्सल डोनर। और ऐसा समूह जो सभी का रक्त ले सकता है यानी ग्रहण कर सकता है, वो है ब्लड ग्रुप ए और बी। ओके, तो इसमें option blood group A, blood group B और ब्लड ग्रुप ए बी, तो इसमें आपका A option is right, blood group O सही है। एंड नेक्स्ट है हमारा, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में कितनी कैलोरी एनर्जी प्राप्त होती है। ऑप्शंस पाँच किलो कैलोरी और चार किलो कैलोरी और दो किलो कैलोरी और एक एक किलो कैलोरी। तो इसमें बी ऑप्शन सही है आपका, चार किलो कैलोरी। ठीक है, B answer is right.
नेक्स्ट है डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्मित ओ आर एस के पैकेट में कौन सा कंपोनेंट नहीं पाया जाता है। बात करें हम ओ आर एस की तो इसका फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशंस, और ये क्या होता है, डिहाइड्रेशन की कंडीशन में काफ़ी बेनिफिशियल होता है। एंड ऑप्शंस देखेंगे, कैल्शियम कार्बोनेट, पोटेशियम क्लोराइड और सी सोडियम क्लोराइड और सोडियम बाइकार्बोनेट। तो इसमें क्या पूछा है कि इसमें कौन सा कंपोनेंट नहीं पाया जाता है, तो इसमें कैल्शियम कार्बोनेट नहीं पाया जाता। Okay, A option is right. और इसमें क्या पाया जाता है, पोटेशियम क्लोराइड पाया जाता है, सोडियम क्लोराइड पाया जाता है और सोडियम बाइकार्बोनेट पाया जाता है और कैल्शियम कार्बोनेट नहीं पाया जाता है। ओके, एंड नेक्स्ट हमारा है निम्न में से कौन सी संक्रामक बीमारी है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सी इन्फेक्शियस इन्फेक्शियस डिजीज है, तो options diabetes, blood pressure, arthritis and measles. तो इसमें डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर और आर्थराइटिस संक्रामक बीमारी नहीं है, और डी मीजल्स यानी कि खसरा, ये एक संक्रामक बीमारी है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र होती है। तो ये एक क्या है, इन्फेक्शियस डिजीज है। Okay, and D option is right. Next देखेंगे हम, यदि मर्क्यूरियल और डिजिटल ब्लड प्रेशर में अंतर हो तो कौन सही मानना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि अगर किसी व्यक्ति का एक मर्क्यूरी वाले जो जिसको कि हम क्या कहते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर कहते हैं, उसकी उससे और एक डिजिटल ब्लड प्रेशर जैसे कि मोस्टली सभी लोग अपने घरों में रखते हैं, ठीक है, तो ये हो गया डिजिटल ब्लड प्रेशर। इसमें अंतर हो तो कौन सा सही मानना चाहिए। ऑप्शंस मर्क्यूरियल, डिजिटल, ए और बी दोनों और नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें क्या होगा, मरकरी वाला जो होता है जिसको आपने देखा होगा ये हाथ से जो प्रेस करके करते हैं और उसमें एक आ, मरकरी लाइन ऊपर जाती है फिर उससे चेक किया जाता है, तो वो होगा मर्क्यूरियल, तो वो ज़्यादा एक्यूरेट माना जाता है, तो उसको सही मानना चाहिए, यानी कि मर्क्यूरियल को मानना चाहिए सही। अगर दोनों में डिफरेंस आ रहा है एक ही टाइम में, अगर ब्लड प्रेशर को चेक किया गया और सपोज that किसी में एक सौ बीस अस्सी आ रहा मर्क्यूरियल में और डिजिटल में एक सौ चालीस नब्बे ऐसे आ रहा, तो उस कंडीशन में जो दोनों में डिफरेंस है तो मर्क्यूरियल को सही माना जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, इंसुलिन हार्मोन का स्रावण कौन सी ग्रंथि से होता है। तो इंसुलिन हार्मोन का सिक्रेशन बॉडी की कौन सी ग्लैंड से होता है। ऑप्शंस है एड्रिनल एंड बी है पैंक्रियाज एंड सी है पिट्यूटरी एंड डी है नन ऑफ these. तो इंसुलिन हार्मोन का सिक्रेशन होता है आपके पैंक्रियाज से, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी में कहते हैं अग्न्याशय। ओके, और ये ऐसी ग्लैंड है जो कि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों है। यहाँ का अंतःस्रावी और बहिःस्रावी बहिःस्रावी हमारे एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन, यानी पैंक्रियाज एक ऐसी ग्लैंड है जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों है, अंतःस्रावी और बहिःस्रावी। ओके, तो आपका पेंक्रियास क्या है, राइट आंसर है बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखेंगे, बिटॉट स्पॉट किसकी कमी से होता है? तो Bitot spot options vitamin A, vitamin C, vitamin D और ई। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। हालांकि जितने भी क्वेश्चन आपके हैं सब जो पिछले राजस्थान या दूसरे अदर स्टेट के जो एमपी एमपी के एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस आ चुके हैं उसमें से ये क्वेश्चन सेलेक्ट किए गए हैं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में कंफर्म आ सकते हैं, तो अच्छे से देख लीजिए इनको। तो इसमें बिटॉट स्पॉट की किसकी कमी से होता है? ये विटामिन ए की कमी से होता है। ओके, और नेक्स्ट है विटामिन सी, डी और ई। ओके, तो इसमें ऑप्शन आपका ए सही है। नेक्स्ट हमारा है, कितनी आयु पर शिशु सोशल स्माइल देने लगता है? यहाँ पे ये बात करी जा रही कि कितनी उम्र पे जो बच्चा है वो क्या कहता है, सोशल स्माइल यानी मुस्कुराने लगता है किसी को देखकर या किसी सामने सामने कोई भी व्यक्ति है तो उसको देख के स्माइल देता है। तो ऑप्शन है इसके three months, five months, six months और टू मंथ्स। तो ऑप्शन इसमें कौन सा सही होगा? आपका थ्री मंथ्स। ओके, यानी तीन महीने पर बच्चा सोशल स्माइल देने लगता है। नेक्स्ट हमारा है नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जीरो से पाँच साल तक के बच्चों को विटामिन ए की कितनी खुराक देते हैं? ठीक है, तो जीरो से पाँच साल तक के बच्चों को विटामिन ए की कितनी खुराक देते हैं? ये है आपका ऑप्शन सिक्स, छः, सिक्स डोज और नाइन डोज, चार, फोर डोज, यानी कि जीरो से पाँच साल तक के बच्चे को आ, आपके विटामिन ए की कितनी खुराक देते हैं? ये आपके आपको नौ खुराक देते हैं बच्चे को। ठीक है, आपका बी ऑप्शन बी ऑप्शन आपका सही है। Okay, B option is right.
नेक्स्ट हमारा है यूट्रस के इवोल्यूशन से क्या आशय है। ठीक है, तो ऑप्शंस है गर्भाशय की जांच यानी यूट्रस की टेस्ट, यूट्रस का टेस्ट, एंड बी है गर्भाशय का यूट्रस का अपनी सामान्य अवस्था में वापस आना, और सी है गर्भाशय का ओव्यूलेशन, और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही होगा, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ यूट्रस के इवोल्यूशन से अर्थ है कि यूट्रस का अपनी सामान्य अवस्था में वापस आना, यानी कि आफ्टर डिलीवरी, जो डिलीवरी के बाद डिलीवरी तक में जो भी ऑर्गन्स जो होते हैं, तो उसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो आपके होते हैं सभी प्रजनन अंग, तो उसमें जो बदलाव चेंजेस आते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, तो उनकी आ, जो सामान्य अवस्था यानी जो डिलीवरी से पहले की अवस्था है, प्रेगनेंसी से पहले की अवस्था है, तो उस अवस्था में वापस आने को ही कहते हैं इवोल्यूशन। ओके, तो यूट्रस का इवोल्यूशन यही हुआ कि गर्भाशय का अपनी सामान्य अवस्था में वापस आना। एंड नेक्स्ट हमारा है लाइव वैक्सीन्स के क्या उदाहरण हैं, यानी कि जीवित वैक्सीन्स, मतलब कि जिसमें कि जो भी आ, उसके लिए जो इस्तेमाल किए जाते हैं, जो बैक्टीरिया या वायरस जो भी इस्तेमाल किए जाते हैं वैक्सीन बनाने में, तो यहाँ पे इसकी बात करी जा रही है। लाइव वैक्सीन्स के उदाहरण क्या हैं, तो मीजल्स है और ओ पी वी है और बी सी जी है। ओके, और उपरोक्त सभी। तो इसमें कौन से लाइव वैक्सीन्स के उदाहरण है, इसमें सभी वैक्सीन सभी लाइव वैक्सीन्स के उदाहरण है, यानी मीजल्स, ओपी ओ पी वी और बी सी जी, यानी आपका इसमें डी ऑप्शन डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है और ये आपके तीनों लाइव वैक्सीन्स के उदाहरण हैं। नेक्स्ट हमारा है प्री एक्लेम्पसिया के क्या कारण हैं, तो प्री एक्लेम्पसिया के कारण है ऑप्शंस पैरों पर सूजन आना, उच्च रक्त उच्च रक्तचाप high blood pressure, and second है यूट्रस का ओव्यूलेशन और उपरोक्त सभी। तो इसमें आपको प्री एक्लेम्पसिया में क्या होता है कि इसमें हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है, यानी कि अप्रॉक्स एक सौ चालीस नब्बे से आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है और इसकी वजह से क्या होती है, पैरों में सूजन आता है, हाई ब्लड प्रेशर और गर्भाशय का ओव्यूलेशन हो सकता है। तो इसमें आपका डी ऑप्शन सही है, उपरोक्त सभी। Okay, D option is right. Next हमारा है मिजोप्रोस्टोल की डोज कितनी होती है। ठीक है, तो मिजोप्रोस्टोल क्या होता है, मिजोप्रोस्टोल डिजीज दी जाती है मेडिकल जो आपका मेडिसिनल मेडिकल जो एबॉर्शन होता है, ओके, जिसको हिंदी में औषधि गर्भपात कहेंगे, तो उसके लिए जो मिजोप्रोस्टोल मेडिसिन दी जाती है उसको कितनी आ, देनी चाहिए मात्रा, तो इसमें ऑप्शंस हैं ए दो सौ ग्राम, बी छह सौ ग्राम और सी पाँच सौ ग्राम और छः डी छह सौ माइक्रोग्राम। तो इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही है और छह सौ माइक्रोग्राम आपका मिजोप्रोस्टोल की डोज दी जाती है। नेक्स्ट देखेंगे श्वास नली में सी शेप्ड कार्टिलेज का क्या प्रकार है? तो इसमें क्या है ऑप्शंस, कोस्टल कार्टिलेज और बी है फाइब्रो कार्टिलेज और C hyaline cartilage and D है इलास्टिक कार्टिलेज। तो इसमें ऑप्शन बी सही नहीं, इसमें आपका सी ऑप्शन सही है और ये आपका सी ऑप्शन सही है। और क्या है आ, आपका हाइलिन कार्टिलेज आ, इसका आंसर सही है और इसमें क्या है C option is right. Next हमारा है मेडिकल एबॉर्शन में किस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है? तो औषधि गर्भपात जिसे हिंदी में कहेंगे, कौन सी दवाइयों का यूज़ किया जाता है? ऑप्शंस मिफेप्रिस्टोन और बी है mifepristone and misoprostol and C है क्लोमीफिन एंड मिजोप्रोस्टोल और इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो इसमें कौन सा आंसर आपका सही होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है आपका मिफेप्रिस्टोन और मिजोप्रोस्टोल। ओके, और ये मेडिसिन दी जाती हैं मेडिकल एबॉर्शन में और मिफेप्रिस्टोन पहले दी जाती है सबसे पहले, जिसमें क्या होता है जो आपका आ, जो भी भ्रूण है, एम्ब्रियो है, उसको क्या करता है सॉफ्ट बना देता है। और जो मिजोप्रोस्टोल है आ, ये दी जाती है तो वो क्या आता है आ, एक यूट्रस में एक क्रैम्प होता है, क्रैम्प होते हैं और वो आ, जो आपका भ्रूण है वो बाहर बॉडी से बाहर निकलता है। तो ये दो मेडिसिन यूज़ की जाती है मेडिकल अबॉर्शन में। इसका option B is right answer. तो फ्रेंड्स ये आपके रहे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कई सारे स्टेट में A N M staff nurse exam में पूछे जा चुके हैं, वही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में रखे हैं और आप इन्हें अच्छे से देख लीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पे नए हैं और ऐसे ही अच्छा स्टडी मटेरियल पाना चाहते हैं और आप एग्जाम में सक्सेस पाना चाहते हैं और तो फिर आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर बने रहिए हमारे चैनल पर। नेक्स्ट वीडियोस ही आपको जल्दी जल्दी मिलते रहेंगे। Okay, thank you so much for watching my video.